हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल biovedics में। और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहद ज़रूरी वीडियो जिसमें हम बात करेंगे दोस्तों भीगे हुए बादाम खाने के फ़ायदों के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको ये भी बताएंगे कि आखिर बादामों को भिगो करके क्यों खाना चाहिए और बादाम खाने के फ़ायदों के बारे में भी बात करेंगे। तो आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। और मैं आपको बताऊं, ये बात तो हम सब जानते हैं कि बादाम हमारे लिए कितने फ़ायदेमंद हैं, लेकिन आपको ये समझना चाहिए कि बादाम खाने का सबसे ज़्यादा फ़ायदा तब होता है जब आप इन्हें भिगो करके खाएं, यानी सूखे बादाम खाने से उतने लाभ नहीं मिलते जितने के भीगे हुए बादाम खाने से मिलते हैं। और एक बात और समझिए कि अगर आप रोज़ाना सुबह भीगे हुए बादाम नाश्ते में खाएंगे तो इससे आपके शरीर में बहुत फ़ायदे प्राप्त होंगे और जो सामान्य तौर पे होने वाली समस्याएं हैं या फिर बड़ी बीमारियां हैं वो भी नहीं होंगी। तो सबसे पहले जानते हैं कि बादाम को भिगो करके ही क्यों खाना चाहिए, सूखे क्यों नहीं। तो इसके दो कारण हैं। पहला कारण तो ये है कि भीगे हुए बादाम में उसके सभी पोषक तत्व सक्रिय अवस्था में आ जाते हैं, जबकि सूखे बादाम में ऐसा नहीं होता। इसलिए जब भी हम भीगे बादाम खाते हैं तो उसका लाभ हमें तुरंत मिलता है और ज़्यादा मिलता है। फिर दूसरा कारण माना जाता है कि बादाम का जो छिलका है वो एंटी पोषक तत्वों से भरपूर है, यानी वो हमें कहीं ना कहीं नुकसान देता है। उसमें फाइटिक एसिड और टेनिन की मात्रा ज़्यादा होती है जो हमारे लिए ठीक नहीं मानी जाती। इसलिए जब हम भिगो करके बादाम खाते हैं तो इसका छिलका आसानी से उतर जाता है, यानी छिलके के नुकसान इसमें कम हो जाते हैं। तो आप ध्यान दीजिए। फिर आप समझिए कि बादाम के पोषक तत्व कौन-कौन से हैं, ये क्यों है इतना खास। तो मैं आपको बताऊं कि बादाम में विटामिन ई, विटामिन बी और विटामिन बी सेवनटीन पर्याप्त मात्रा में होते हैं। और मैं आपको बताऊं कि विटामिन बी सेवनटीन कैंसर के रिस्क को कम करता है, इसलिए ये हमारे लिए बेहद ज़रूरी है। इसके अलावा इसमें फाइबर की मात्रा भरपूर है और इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड और ओमेगा सिक्स फैटी एसिड पाया जाता है, जो हमारे दिल को स्वस्थ बनाए रखने में बेहद कारगर है। इसके अलावा इसमें मैग्नीशियम है, कैल्शियम है, आयरन है और पोटेशियम है, जो हमारे संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए बेहद ज़रूरी पोषक तत्व हैं। तो आप भी ज़रूर खाइए बादाम। फिर जान लेते हैं कि बादाम खाने के कुछ खास फायदे क्या-क्या होते हैं। तो सबसे पहले फायदे की बात करें तो दिमाग तेज करता है बादाम, यानी याददाश्त बढ़ाता है। आप समझिए कि एक्सपर्ट्स के मुताबिक बादाम में विटामिन ई अधिक मात्रा में होता है, जो हमारी दिमागी क्षमता को बढ़ाता है और हमारी याददाश्त को बढ़ाता है।
इसके साथ साथ हमें सीखने की क्षमता भी बढ़ती है और इसके अलावा।
रिसर्च बताती हैं कि अगर आप रेगुलर नाश्ते में बादाम खाते हैं तो इससे आगे चलकर अल्जाइमर जैसी समस्या भी नहीं होती, यानी बेहद फायदेमंद होते हैं। फिर बात करें अगले फायदे की तो ये है कि ग्लोइंग स्किन देता है बादाम। आप समझिए कि रेगुलर बादाम खाने से आपकी स्किन ग्लो करती है और खाली पेट 8 से 10 भीगे हुए बादाम अगर आप रोज खाते हैं तो इससे आपके शरीर में पर्याप्त मात्रा में विटामिन ई पहुंचता है और आपको एंटीऑक्सीडेंट मिलते हैं और ये कहीं ना कहीं आपकी कोशिकाओं को डैमेज होने से बचाते हैं और आपकी त्वचा को झुर्रियों और उम्र के बढ़ने वाले लक्षणों से बचाते हैं। फिर अगला फायदा है कि वजन घटाने में मददगार होता है बादाम। तो एक्सपर्ट्स मानते हैं कि बादाम में प्रोटीन और फाइबर की मात्रा अधिक होती है जो पेट को देर तक भरा रखती है और इसी की वजह से आपके अनहेल्दी खाने की आशंका भी कम होती है और आप ज़्यादा स्वस्थ रहते हैं। आप समझिए कि बादाम जैसे नट्स खाने से मेटाबॉलिज्म तेज होता है और शरीर तेजी से फैट को बर्न करना शुरू कर देता है, यानी आपका वजन कंट्रोल में आ जाता है अपने आप। फिर दिल के लिए भी फायदेमंद है बादाम, यानी रोजाना भीगे हुए बादाम खाने से कोलेस्ट्रॉल नियंत्रित रहता है और दिल की समस्याएं भी कम होती हैं। मतलब यह है कि अगर आप अपने दिल को स्वस्थ रखना चाहते हैं तो रेगुलर सुबह नाश्ते में बादाम खाइए। और बादाम खाने का एक और फायदा है कि ये आपके ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल में रखता है, यानी बढ़ने नहीं देता। फिर एक और फायदा है कि डायबिटीज़ में बेहद कारगर उपाय है बादाम खाना। आप समझिए कि भीगे हुए बादाम डायबिटीज़ के मरीजों के लिए बेहद असरदार होते हैं और इन्हें अगर आप रेगुलर खाते हैं तो आपका ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि अगर आपको डायबिटीज़ है तो रोज़ाना सुबह ज़्यादा से ज़्यादा चार से पाँच बादाम खाइए, इससे ज़्यादा नहीं, वरना नुकसान करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और आज दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब भी करें।